Hello students, welcome to in my channel smart study. Students, आज हम Directorate of education की तरफ से दी जाने वाली worksheet नंबर 6 करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और सब्जेक्ट है social science ज्योग्राफी। बेटा ये worksheet ट्वेल्थ अक्टूबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. worksheet शुरू करने से पहले बच्चे मैं आपको ये बता देती हूँ कि 6to8 जो कॉमन worksheet आती थी, इस वीक से आपकी वो worksheet नहीं आई है। इस वीक आपकी सिक्स क्लास की हो या सेवन्थ क्लास की हो या एट्थ क्लास की हो, तीनों की ही क्लास, तीनों क्लासेस की दो दो worksheet आई हैं। सेवन्थ क्लास की भी दो worksheet आई हैं, एक आई है social science की और दूसरी worksheet इसके नीचे ही है, आपको दिखा देती हूँ। दूसरी worksheet आई है आपकी इंग्लिश की। तो दो worksheet आई हैं आपकी सिक्स, ए, सेवन्थ क्लास की, एक आई है इंग्लिश की और दूसरी आई है बेटा आपकी social science की। तो आइए हम इन दोनों worksheet को करते हैं। पहले हम करते हैं बेटा social science ज्योग्राफी की worksheet. तो worksheet शुरू करने से पहले बच्चे प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं worksheet human made environment. Nature has provide us various thing like air, water, vegetation, soil etcetera which are essential for our life. Nature ने बेटा हमें बहुत सारी वेरियस थिंग्स दी हैं, जैसे कि एयर, वाटर, वेजिटेशन, सोइल, जो जिनसे कि जो हमारी लाइफ के लिए क्या है, बहुत एसेंशियल है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। The human uses things these things from the nature as the raw material and modify them according to this his need. अब ह्यूमन ने क्या किया, इस जो नेचर ने जो थिंग्स दी है उनको क्या किया, उसे as a raw material use किया और उसको मॉडिफाई किया अपने अकॉर्डिंग जो भी उसकी नीड थी। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे हम देखते हैं कि जैसे कि हमें फर्नीचर, ट्रीज हमने, हमें किसने दिया, नेचर ने हमें ट्री दिया, लेकिन ह्यूमन ने क्या किया, उसको as a raw material use करके उसमें मॉडिफाई करके उसको फर्नीचर या अलग अलग चीज़ों में उसको चेंज कर दिया। He used his technology, ideas and knowledge on the thing of the nature environment and convert it to use the human made environment. अब ह्यूमन ने क्या किया, अपने जो टेक्नोलॉजीज, आइडियाज़ हैं और नॉलेज है उसके अकॉर्डिंग उन जो नेचर ने जो चीज़ दी है, नेचर ने जो एनवायरनमेंट दिया उसको चेंज किया और उसको किसमें कन्वर्ट कर दिया, ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट में। The environment made by human for their convenient is called a human made environment. अच्छा, जो एनवायरनमेंट देखो एक नेचर ने हमें एक एनवायरनमेंट दिया, लेकिन ह्यूमन ने अपने अकॉर्डिंग, अपनी नीड्स के अकॉर्डिंग उसमें क्या किया, कुछ चेंजेस किए हैं जिससे कि क्या रह सके, वो और कन्वीनियंटली रह सके, उसको जो रहना और ईजी हो जाए, उसे हम क्या कहेंगे, ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट। बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट। आगे देखते हैं, for example wood of tree is use to make for furniture. देखो नेचर ने हमें क्या दिया, वुड दिया, लेकिन सॉरी नेचर ने हमें क्या दिया, ट्रीज दिया, वुड दिया, लेकिन जो ह्यूमन ने अपना टेक्नोलॉजी यूज़ करके, अपने आइडियाज़ को यूज़ करके उसको किसमें चेंज कर दिया, फर्नीचर में। Bricks are made from the soil to build house. अब देखो नेचर ने हमें क्या दी, सोइल दी, लेकिन ह्यूमन ने उससे क्या बना लिया, हाउसेज बना लिया, बहुत बिल्डिंग्स बनानी शुरू कर दी। Metal are use to make vehicles, utensils. Metal से क्या बन रहा है, देखो व्हीकल्स बन रहे हैं, यूटेंसिल्स बन रहे हैं। Many time human made environment adverse effect of the natural environment. अब देखो क्या करें कि जब मेन मैन ने क्या किया, नेचर में चेंज करना शुरू किया, मैन ने क्या किया, नेचर में जब चेंज करना शुरू किया तो उससे क्या हुआ, एडवर्स इफेक्ट आ रहा है, उससे क्या हो रहा है, बुरा इफेक्ट आ रहा है जो नेचुरल एनवायरनमेंट है। ह्यूमन का जो मेड एनवायरनमेंट है, ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट है, उससे क्या हो रहा है, नेचुरल एनवायरनमेंट है, उस पर क्या हो रहा है, एडवर्स इफेक्ट आ रहा है। Like smoke from the vehicle industry pollute air. अब आपको पता है जो इंडस्ट्री से या व्हीकल से जो भी स्मोक निकलता है उससे क्या हो रही है, जो एयर है वो पोल्यूटेड हो रही है। अब perfect balance is necessary between the nature and the human environment. Human के बीच में और नेचर के बीच में क्या होना चाहिए, एक परफेक्ट क्या होना चाहिए, बैलेंस होना चाहिए। इफ अगर ये बैलेंस नहीं होता है तो बेटा जो, जो ह्यूमन है उसका जो अस्तित्व है वो ही खत्म हो जाएगा, ह्यूमन का रहना मुश्किल हो जाएगा इस अर्थ पे। Human must learn to live and use their environment in a harmonious way. अब ह्यूमन को क्या करना पड़ेगा, इस अर्थ पे रहना सीखना होगा, जिससे कि क्या हो, इन दोनों में, ह्यूमन में और एनवायरनमेंट में, जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उसके अंदर बैलेंस बन सके। अब देखिए आगे क्या दिया गया बेटा work sheet में, ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट। जो अब ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट क्या है, जो ह्यूमन ने बनाया है, जैसे कि park, road, bridge, factories, buildings, monumentums, ये सब क्या है, ये ह्यूमन ने बनाए हैं। तो ऐसा एनवायरनमेंट जो ह्यूमन ने बनाया है उसे हम क्या कहते हैं, ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट। तो आइए अब इस work sheet के क्वेश्चन आंसर करते हैं बेटा। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, why does man modify his environment. तो देखो मैन ने एनवायरनमेंट को मॉडिफाई क्यों किया, क्योंकि वो अपनी नीड्स को क्या करना चाहता है, फुलफिल करना चाहता है, इसीलिए उसने क्या किया है, जो नेचुरल एनवायरनमेंट था, जो नेचर थी, उसको क्या किया है, उसने मॉडिफाई किया है। तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर हम। तो आइए करते हैं स्टूडेंट इसका answer. Answer number one, man change his environment so that he can fulfill his, his need and facilitate his life. देखिए क्या कह रहा है, man change his environment because, कर दीजिए यहाँ पे, because he can fulfill his need and facilitate his life. वो क्या कर सके, अपनी नीड को फुलफिल कर सके और फैसिलिटेट हर लाइफ, अपनी लाइफ को और इजी कर सके। ठीक है स्टूडेंट, आइए अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया गया है बेटा, from your surrounding list दो substance which pose the threat of our environment. ऐसे एनवायरनमेंट, ऐसे सब्सटेंस की एक लिस्ट बनाइए जो क्या कर रहे हैं, एनवायरनमेंट को क्या कर रहे हैं, थ्रेट है, मतलब एनवायरनमेंट के लिए हार्मफुल है। तो जो सब्सटेंस आपको दिखता है कि एनवायरनमेंट के लिए हार्मफुल है, उसकी आपको एक लिस्ट बनानी है। तो कुछ एग्जाम्पल मैं यहाँ पे करवा देती हूँ बेटा, कुछ आप खुद करिएगा। तो आइए देखते हैं इसका आंसर बेटा।
तो देखिए बेटा answer number two, factory smoke, vehicle smoke, e waste, loud horn, plastic item, plaster of Paris captures. तो देखिए बेटा ये कुछ ऐसे आइटम्स हैं जिसकी वजह से क्या हो रहा है, जो नेचुरल एनवायरनमेंट्स है उसको क्या हो रहा है, ये उसके लिए हार्मफुल हैं। Factory smokes, vehicle smokes, e waste, loud horns, plastic item, plaster of Paris captures, ठीक है, ये ऐसे आइटम्स हैं जिसकी वजह से क्या हो रहा है बेटा, जो हाँ हमारा जो पर्यावरण है, जो एनवायरनमेंट है, उसको क्या हो रहा है, हार्म हो रहा है। आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आप बेटा और भी एग्जाम्पल यहाँ पे ढूंढिएगा और उसको यहाँ पर लिखिएगा। आइए अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री बेटा, fill the table with the help of example of your surrounding. आपको क्या करना है, फिलिंग द ब्लैंक्स करना है बेटा। देखिए क्या दिया गया है, human made environment and natural environment. मैंने अभी आपको समझाया कि ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट क्या होता है, नेचुरल। नेचुरल एनवायरनमेंट वो है जो हमें नेचर ने दिया है, जैसे कि रिवर, माउंटेन्स, ये हमें किसने दिए, नेचर ने दी है, ठीक है। और ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट क्या है, जैसे कार, फैन जो ह्यूमन ने बनाया है, जो रॉ मटेरियल नेचर ने दिया है उसको यूज़ करके अपनी नॉलेज के अकॉर्डिंग जो ह्यूमन ने बनाया है, जैसे कि कार, फैन, ये क्या हो गया बेटा, ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट। और जो हमें नेचर ने दिया है वो क्या हो जाएगा, नेचुरल एनवायरनमेंट, ठीक है स्टूडेंट। तो हमें कुछ और एग्जाम्पल्स यहाँ पे लिखने हैं जो ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट हो और नेचुरल एनवायरनमेंट के हो। तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर हम। तो आइए करते हैं बेटा आंसर नंबर, हम करते हैं नेक्स्ट आंसर नंबर थ्री। तो फर्स्ट हम करते हैं मैन मेड, जो कि क्या है, मैन ने बनाया है, ठीक है, जैसे कि car, fan, road, park, industries, building, monuments and bridge. ये सब क्या है बेटा, ये बनाए हैं ह्यूमन ने। तो ये क्या होगा, ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट। ये क्या हो जाएगा बेटा, ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट। नेक्स्ट क्या था, नेचर, नेचुरल एनवायरनमेंट, जो नेचर ने दिया है, जैसे कि river, mountain, soil, air, water, soil energy and wind energy. यहाँ पे वाइंड एनर्जी या वाइंड पावर कर दीजिएगा, ठीक है स्टूडेंट। ये हमें किसने दिया है, नेचर ने दिया है, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या हो रहा है, ये सब चीज़ें हमें नेचर ने दी है, इसका यूज़ करके जो मैन है उसने क्या बनाया है, मैन मेड एनवायरनमेंट, ठीक है स्टूडेंट, ठीक है। तो बेटा आज की आपकी work sheet complete होती है। work sheet complete करके अपने टीचर से चेक कराइए। और बच्चे मैं एक बार फिर आपको याद ले दिला देती हूँ कि 6to8 जो कॉमन work sheet आती थी, इस वीक से वो work sheet नहीं आई है। सेवन्थ क्लास की ही दो work sheet आई हैं इस बार, एक है social science की मंडे की work sheet है और एक है इंग्लिश की work sheet. तो हम ये दोनों work sheet करेंगे बेटा। तो ये social science की work sheet आपकी complete होती है। work sheet complete करके बच्चे अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.